नमस्कार, मैं राजमोहन, आप देख रहे हैं Bihari news. 31 जुलाई को पूरे भारत में चली आ रही अनलॉक टू की प्रक्रिया की समाप्ति की तारीख है और 1 अगस्त से पूरे भारत में Unlock 3 की शुरुआत होने वाली है। आपको याद होगा कि 8 जून के बाद से भारत में लगे लॉकडाउन, उसके पहले जो लगा था लॉकडाउन, कड़ा लॉकडाउन, उसमें ढील देते हुए 8 जून के बाद से अनलॉक वन की शुरुआत की गई थी ताकि भारत में जो अर्थव्यवस्था है, जो अर्थव्यवस्था जो नीचे गिरते चली जा रही थी लॉकडाउन की वजह से, उसे गति दी जाए। और उसके तहत धार्मिक स्थल, शॉपिंग मॉल्स, होटल, अन्य कई ज़रूरत की चीज़ें और आवश्यकताओं के अनुसार खोलने की अनुमति दी गई थी शर्तों के अनुसार, ताकि भीड़ भाड़ कहीं भी इकट्ठा ना हो और कोरोना के फैलने में किसी प्रकार की मदद उस भीड़ की वजह से ना मिले। उस समय भी स्कूल कॉलेजेस बंद थे, कई संस्थानें बंद रहीं, भीड़ भाड़ इकट्ठा ना हो इसका ध्यान पूरा रखा गया था। फिर Unlock 2 की प्रक्रिया 1 जुलाई से चली आ रही है जो कि 31 जुलाई तक चल रही है, जिसमें थोड़ा और उसमें ढील देते हुए अनलॉक वन जो था उसके तुलना में Unlock 2 में थोड़ा ढील देते हुए जो यात्रा का सफर था, जो यात्रियों को आवाजाही थी, उसमें विस्तार किया गया था और रेल के परिचालन और विमानों के परिचालन में थोड़ी विस्तार किया गया था ताकि लोग एक दूसरे जगहों पर आने जाने में ज़्यादा उन्हें दिक्कत ना हो। ज़रूरत के जो लोग हैं, जो सफ़र करना पड़ रहा है उनकी मजबूरियों में, वे उन्हें ज़्यादा किसी भी समस्या का सामना ना करना पड़े। उस समय भी Unlock 2 में भी स्कूल कॉलेजेस जो थे वो बंद रहे, सिनेमा हॉल, पार्क, जिम ये सभी बंद रखे गए। लेकिन Unlock 2 में ही जो रेल का विस्तार किया गया था, रेल परिवहन का और परिचालन का विस्तार किया गया था, उस कोरोना का जो संक्रमण लगातार बढ़ने लगा तो फिर इसको सीमित भी कर दिया गया था। अब 31 जुलाई की तारीख के बाद 1 अगस्त आ रहा है जो Unlock 3 होगा और मीडिया हाउसेस से कई खबरें सामने आ रही हैं कि कई सूत्रों से भी खबर लगातार मीडिया हाउसेस को मिल रही है कि क्या खुलेगा, क्या बंद रहेगा, क्या जो नई चीजें हैं, क्या वो नए क्षेत्र हैं जो इस बार Unlock 3 में खुल सकते हैं। स्कूल कॉलेजेस को लेकर लगातार खबरें चली आ रही हैं कि क्या Unlock 3 में इसे खोलने की अनुमति होगी। तो जो खबरें आ रही हैं मीडिया हाउसेस के, उसके अनुसार जो रमेश पोखरियाल हैं, जो मिनिस्टर हैं, उन्होंने बात किया है पेरेंट्स के साथ कि क्या स्कूल को खोला जाए या बंद रखा जाए। तो जहां तक खबरें आ रही हैं कि माता-पिता जो हैं वो स्कूलों को खोलने के पक्ष में नहीं है।
वे चाहते हैं कि अभी स्कूल बंद रहें क्योंकि कोरोना का जो खतरा है वो अभी पूरे भारत और पूरे पूरे के पूरे हिंदुस्तान में बढ़ता ही गया है। खतरा अभी घटा नहीं है, टला नहीं है। तो ये खबर है कि शायद स्कूल कॉलेजेस जो हैं वो इस बार भी Unlock 3 में भी ना खुले और उसकी जगह पे शायद कुछ अन्य व्यवस्थाएं की जाएं ताकि बच्चों को और स्कूलों के जो अन्य कॉलेजेस हैं जहां पढ़ाई नहीं हो पा रही है लॉकडाउन के वजह से, बंद की वजह से, तो उन्हें कुछ सुविधा मिल सके कि वे पढ़ाई कर सके। तो वे व्यवस्थाएं जो हैं वो की जा सकती है। हालांकि ऑनलाइन व्यवस्थाएं पहले से की गई हैं, लेकिन कुछ खास ज़्यादा फायदा बच्चों को मिलता ऑनलाइन से अभी फिलहाल नहीं दिख रहा है। दूसरी जो खबर आ रही है वो सिनेमा हॉल को लेकर है कि क्या सिनेमा हॉल इस बार Unlock 3 में खुल सकेंगे, क्योंकि वो शुरू से ही लॉकडाउन जब से लगा है तब से बंद पड़े हैं। जो मंत्रालय है उसने गृह मंत्रालय के सामने ये प्रस्ताव रखने से पहले सिनेमा हॉल खुले या नहीं, ये जो प्रस्ताव है वो गृह मंत्रालय के पास रखने से पहले सिनेमा हॉल के मालिकों से बात किया और उस, उनकी राय जाननी चाहिए कि क्या सिनेमा हॉल को किस प्रकार से खोला जाए। सिनेमा हॉल के मालिकों का कहना है कि 50% दर्शक के साथ सिनेमा हॉल खोला जा सकता है, वे इसके लिए तैयार हैं। लेकिन मंत्रालय का कहना है कि 25% दर्शकों के साथ ही यह खोला जाए। हालांकि अभी तक इस पर कोई नोटिफिकेशन नहीं जारी हुआ है कि कब कितने प्रतिशत दर्शकों के साथ खोला जाएगा, लेकिन जो खबरें आ रही हैं कि मंत्रालय चाहता है कि 25% दर्शकों के साथ ही सिनेमा हॉल खोला जाए और उसमें भी कई शर्तें लागू होंगी, जैसे कि मास्क अनिवार्य रहेगा, सोशल डिस्टेंसिंग अनिवार्य रहेगी, सीटों को छोड़कर बैठना होगा आपको, और प्रत्येक शो के बाद सैनिटाइज पूरे के पूरे सिनेमा हॉल को करने की भी खबर आ रही है कि हर एक शो के बाद सीटों के जो भी हैं और अंदर का जो सिनेमा हॉल है और जो बैठने वाली जगह है उन पूरा का पूरा सैनिटाइज किया जाएगा प्रत्येक शो के बाद। तो ये भी एक खबर है। और एक और खबर है जिम को लेकर कि जिमों को भी खोलने की अनुमति दी जा सकती है Unlock 3 में, क्योंकि लगातार शुरू से ही जिम बंद पड़े हैं। इसलिए जिम के मालिकों का कहना है कि जिम को खोलने की अनुमति दी जाए। और खबर यह आ रही है कि जिम खुले खोले जा सकते हैं, वही सोशल डिस्टेंसिंग के साथ साथ में सैनिटाइज करते रहना होगा और भीड़ ना लगे इसको ध्यान में रखना होगा। और हो सकता है यह भी कि विदेशों की तरह, जैसे विदेश में प्रत्येक जो भी व्यक्ति है जिम के अंदर आ रहा है और अपना वर्कआउट करना चाहता है तो उसके लिए एक घेरा बनाया जाता है जिसमें प्लास्टिक के कवर के अंदर वो काम करता है, अपना एक्सरसाइज करता है। उस तरह की व्यवस्थाओं के साथ हो सकता है कि भारत में भी इन चीज़ों को खोलने की अनुमति हो। लेकिन यही बात है कि स्कूल कॉलेजेस फिलहाल बंद रहेंगे।
उम्मीद यही है, जो खबरें आ रही हैं उसके अनुसार, फिलहाल कोई नोटिफिकेशन नहीं है, जो खबरें बाहर निकल के आ रही हैं उसके अनुसार कि स्कूल कॉलेजेस हो सकते हैं कि वो बंद रहे हैं। और एक और, अब इन खबरों को जरा हम बिहार के साथ जोड़ लें कि क्या बिहार में ये जो Unlock 3 की प्रक्रिया होगी वो क्या बिहार में भी चलेगी। जैसे कि बिहार में आपको मालूम है कि 16 जुलाई से 31 जुलाई तक पूर्ण लॉकडाउन लगा हुआ है, यहाँ पहले से ही सब चीज़ें बंद है। Unlock 2 में भी जो चीज़ खुली हुई थी कई चीज़ों को यहाँ पर फिर से बंद कर दिया गया है। जिस तरह से बिहार में मामले लगातार बढ़ रहे हैं, पिछले दो दिनों में आप रेशियो देख सकते हैं बिहार में, तो बिहार में आंकड़ा लगातार बढ़ रहा है। पिछले दो दिनों में जहां तक कल की खबर है तो 2600 से ज़्यादा मामले आए, तो परसों की तारीख में यानी शनिवार को 2800 से ज़्यादा मामले सामने आए थे। तो बिहार में मरीजों के मिलने का रेशियो बढ़ रहा है। तो Unlock 3 की प्रक्रिया बिहार में लागू हो, उससे बड़ा यह सवाल है कि क्या बिहार में लॉकडाउन बढ़ेगा? क्या लॉकडाउन 31 जुलाई के बाद बिहार में और बढ़ाया जा सकता है? क्योंकि मरीजों के मिलने की संख्या लगातार बढ़ रही है। इसे देखते हुए यह कहना बहुत मुश्किल है कि ये जो Unlock 3 की प्रक्रिया है वो बिहार में भी लागू हो। हो सकता है कि जिम को खोलने की अनुमति मिल भी जाए तो सिनेमा हॉल के खोलने की अनुमति बिहार में मिलना काफ़ी मुश्किल लग रहा है। स्कूल, कॉलेज और कोचिंग तो फिलहाल ऐसा कोई भी किसी भी प्रकार का कोई रास्ता नहीं दिख रहा है जिससे स्कूल कॉलेज खोलने की कोई अनुमति मिलने की गुजारी गुंजाइश दिख रही हो। लेकिन फिलहाल बिहार में स्थितियां नियंत्रण से थोड़ी बाहर होती जा रही हैं। टेस्टेड टेस्टिंग जो है वो बढ़ी है, ये भी देखने वाली बात है कि टेस्टिंग बढ़ी है तो मामले भी लगातार बढ़ते जा रहे हैं, लेकिन टेस्टिंग के अनुपात अनुपात में मामले बहुत ज़्यादा बढ़ रहे हैं। इसलिए बिहार में Unlock 3 की प्रक्रिया की जो ढील होगी वो मिलेगी, इस इसको लेकर कहना मुश्किल है। और मामला तो ये दिख रहा है कि हो सकता है कि बिहार में लॉकडाउन आगे भी बढ़ सकता है एक सप्ताह के लिए। तो फिलहाल की यही खबर है। अब देखना होगा कि आगे क्या होता है, किस प्रकार के नोटिफिकेशन आते हैं। एक और बात का ध्यान रखिएगा कि कंटेनमेंट जोन में ना Unlock 1 में ना Unlock 2 में किसी प्रकार की रियायतें दी गई थी, तो Unlock 3 की जो रियायतें होंगी वो भी कंटेनमेंट जोन में मिलनी मुश्किल है। उसमें भी Unlock 3 की रियायतें कंटेनमेंट जोन में नहीं मिलेंगी। खबरों के अनुसार जो खबर है और जो अब तक के कार्यकलाप है सरकार के, उसे देखते हुए ये कहना कोई बड़ी बात नहीं है कि कंटेनमेंट जोन में केवल आवश्यक चीज़ों की ही दुकानें जो हैं वही खोलने की अनुमति मिलेगी। तो क्या नोटिफिकेशन आता है Unlock 3 से जुड़ी हुई इस खबर को जो भी आएगा हम तुरंत अब तक पहुंचाने की कोशिश करेंगे। खबरों से बने रहने के लिए देखते रहिए Bihari news. धन्यवाद।